आप उनके पूछें आपका मन्शूर क्या है वो कहें कि जब हम बार करें हकूमत आएंगे तो किसी गार में नलका नहीं रहने देंगे जब हम बार करें हकूमत आएंगे तो दुनिया में कोई कुमा बाकी नहीं रहने देंगे जब हम बार सरे हकूमत आएंगे तो उल्टूबल बाकी नहीं रहने दिये जाएंगे सिर्फ बारिश के पानी पर गुजारा होगा और इसके जवा क्यूंकि हम खुदा के मानने वाले हैं हम इन बंदों के पीछे लगने वाले नहीं हैं तो मैं आप हदरात से पूछता हूँ कि क्या ऐसा फिरका मुल्क को कामजाब करेगा या उजारे लागा जी तो अब देखिए ये चहना कि हम इसलाम चाहते हैं लेकन इसलाम में सिका का कानून नहीं आएगा ये बिलकुर ऐसी ही जहालत पर बेखूवी की बात है कि हम मुल्क में कानून चाहते हैं पानी की जरूर जरूर है लेकन नलके का पानी नहीं होगा नलका हुआ पार दिया जाएगा जो बेखिए बर्बाद कर दिये जाएंगे जो प्याली चाह में पड़ी ही मक्षर नहीं निकाल करता जैसे जूटे खुदा को मच्छर में मार जाजा था ये जूटा मजब तो एक मच्छर से मर जाता है वो लगडा मच्छर सामने कीटी कर रहा है कि हम्मता तो निकालो मुझे बला अरे कि हो मच्छर से मार खा जा वो मुलक का कानून चिरा सकता है उनको क्या हाथ है कि मुलक में कानून चिराने का दावा करें शही बुखारी श्रीम में एक और मिशाल है हाँ अधरत संद लौट आला लवेशलम फर्माते हैं कि अल्वारत वाताला ने जो तेन मुझे पर नाजिर फर्माया इसकी मिशाल वारत के पानी ही जब ये वारत जमीन पर नाजिर होती है तो जमीन तेन किसम की होती है एक निशोजिती जमीन जहाँ पानी पानी की शक्छल में सालाब बनकर खड़ा हो जाता है एक वो खेट हैं जिसको गुकारी श्रीम में अज़त ने अर्जेत तयवा ब्यार वर्माया कि वो पाकीजा जमीन उसने अपना सीना खोल लिया और पानी अंदर ज़जब हो गया अब हमारी जिल्दी की तमाम जरूरियात अल्ला पाला ने उसी पानी की बरकत चोट खेट में प्यादा पर्मादी हमें गंडम की जरूर साथ तो वो कहा हो कि तलाब में या खेट में हमें गन्य की जरूर साथ वो कहा होता है हमें जवारबाजे की जरूर्ट है वो कहा मिलता है हमें कपाज की जरूर्ट है वो कहा होती है हमें आम, सहनार, केला, इन फलों की जरूर्ट है वो कहा होती है हमें फूलों की जरूर्ट है कुछ बू के लिए वो कहा होती है हमें जड़ी बूर्टियों की जरूर से जवादारों के लिए वो कहा होती है तो इसको हजरत ने सिका के ताबीर परमाया तालाब मिसाल है हदीश की किताब की इस किताब की जिस तरह तालाब में हर पड़ा लिखा या अनपड अपनी हांकों से पानी देख लेता है इसी तरह हदीश की किताब में हर आदमी को काला काला रसूल अल्लाब की अलफाज लगरा आ जाते है लेकन खेत में हर वक्त पानी नजर नहीं आता अकीबा यही होता है कि इस खेत में इतने भी फसल सादा हुई है वो सारी उसी पानी की ही वर्दत है अब खेत मुकमल है और सालाब इसमें मुकमल की देए नहीं इसलिए ये सालाब वाला खुद भी बेचारा खेत वाले से जाकर चीजें में दून करता है यही वज़ा है कि कितने भी महतेशीन हुए हैं वो किसी ना किसी इमाम के मुकल्द हुए मुहतेशीन के हालात में जो किताबें खुद मुहतेशीन ने लिखी हैं वो चार ही कितम की हैं तबकाते हर्पिया, तबकाते शापिया, तबकाते माल्पिया तबकाते हनादिला तबकाते गहर मुकल्लेदी नामी कोई किताब किसी मुहादिश में मुहादिशीन के आलाद में नहीं लिखी तो इसलिए ये खेट और तीसरी जमीन वो है जो एक तीला था ना तो वहाँ पानी कलार की चकल में खड़ा हुआ और ना वहाँ खेट की तरह कोई पदल होगी लेकर जो लोग यहाँ आबाद हैं इनको भी जुरियाते जिल्गी की जुरूरत है या नहीं जी अब ये जुरूरियाते जिल्गी खेट वाने से आदिल करें या नहीं और हासल करने के तरीके दो हैं एक जायज और एक नाजायज चोरी कर लेना तो जाएज तरीके से उन से सीज ले लेना इसको काते हैं सकलीद क्या चाते हैं सकलीद जाएज साल लगते सीज ले लेना और चोड़ी कर लेना गन्में यहां से उखा ले और दो चार जूते खा लिए चोड़ी करके और चलियां आगले एक सोच से जाकर तोड़नी शुरू कर दिए, आकर सिद्गी तो बेकारों में गजार नहीं है न, तो इती तरह सहीं कि इत कहीं का रोड़ा बानमती ने कुन्बा जोड़ा, बेकारों का कोई मजब भी नहीं, वो इत पर एक नतीथा याद आया, शाती थी क आदमी ने रोटी खानी थी, खा नहीं रिस्तेगार हूं का, उसने सोचा कि किसी तरह में भी बैर जाँ, अब तोड़ा रहा हूं कि बारात वालों में बैचुँग। या मेल वालों में बैचुख। उन्होंने स्वे कर आ आखर दर्म्यान में बैर लिया एक जगर, अब ब लड़की का चदे हो रहा हूँ, वो लोपन लगे, यह को नियाई रिस्ता है, जार मुकल्दों वाला पहले तो कभी सुनाने, चदे हो रहा हूँ, उसने का लड़की का बाप और मैं पीसी जमाने में एक अचे चट्टू चलाया करते हैं, अब वो समझ गया है कि यह सिरु खा पहले का बाभन है रिस्ता, यह रिस्ता हम नहीं जानते हूँ, और ने रिस्ता थो हो अम लोगों में आचा कुछ रिस्ता नहीं होता, ओनलों साथ्य आप जाएं, हमें आख रिस्ते को पहचानते ही नहीं, अब यह बाड़बड़की भडा हूगा, तर खाना-काना था, लि तो जब बाजय वारे रोती काने लिगें तो खालाने वाले ने देखा कि बाकियों के पास तो कुई ना कोई बाजय है यह जल्लेवारा दर में पहर रहा है ये गौन है को उसने कहा ब chiffon कि निपार अपना अपना बाजया के सुनाओ तारे अब सब ने अपना अपना बाजा बजा के सुना दिया जब जिसकी बारी आई कहां भी तुम भी बजाओ उसने कहा कि मेरा अकेला नहीं वाइता सब ने मेरा जुला बजा करता है तो पिल्कुल यही बात गार मुकल्ड करता है कि मेरा अकेला कोई मजब नहीं हमने मिला जुला जाता मेरा मदब है तो इसी तरह इन पेचारों का मतलब क्या है चोरी जाके का मतलब है 2-4 मस्छाज़े शाखियों से चरा लिए और हाँ जी हाँ जी हम सुम्हारे जाते हैं हम आप जाते हैं उनके साथ मिल गए और फिर बेटर मसले हम बर्यों से ले लिए उनके पास चेलेगे कि हम आप जाते इसलिए दुनिया में हमारा सिरका जर्थ पाकिसाल में चंद आदमी रहते हैं और तिल्फल यतीम मस्कीन सिरका है जो सूद आपके पास हो ज़कात हो तो हम ये दीमों मस्कीनों को दे दिया करो क्योंके और दुनिया में कहीं हमारा तिर्था मौजूद नहीं है कितने बड़े जहां में कोई नहीं हमारा तो अब अंदाजा लगाएं अल्ला के परगंबर स्ल्लाला अले वसल्म ने फिका की मिताल दी है खेट से और बाकी जितने लोग हैं उनको भी जरूरियाते जिन्दी के लिए खेट की जरूरत है या नहीं अब हम लोग इमाम आजम अबु अनीपा रहमतुल्ला अले ने मिहनत करके जो खेट पठाया था उसकी फचल खा रहे हैं और अकीदा यहीं रखते है आजम आजम दे लिए तो अब कोई आपके पास जमात आए वोट लेने के लिए हम भी वोट लेकर आप क्या करेंगे कि हम मुझ में कानून चलाएंगे आपका मनचूर क्या होगा उसनी का कि सम्भ से पहले हम मुझ के सब खेतों को आग लगाएंगे पुजार देंगे क्योंकि खेट मिशाल भीका की है न और ये मिशाल मैंने अपनी तरफ से भियान नहीं की बुखारी तरीम ने अल्ला के पेगंबर सल्लाइब ने मिशाल भियान फर्माई है तो देखिए जिस तरह खेट के लिए पानी जरूरी है इसी तरह इनसानी जिन्दगी इसलामी जिन्दगी के लिए फिका जरूरी है कोई खेट बगार पानी के पनप सकता नहीं और जो खेट का दुच्मन है वो मुलक का दुच्मन है इसी तरह जो फिका का दुच्मन है वो इसलाम का दुच्मन है तो जब भी कानून आएगा तिका की शक्रमी आएगा ये कहना कि इसलाम तो नावज हो तिका नावज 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 ये ऐसी ही बात है कि मुल्क में बारानी जमीने रहें लेकन खेट उगरा उसे सदर आमोगने नहीं देंगे बस बारिज का पानी चीती कर गुजारा करेंगे और आपको भी बारिज के पानी पर ही रखेंगे अब जब हम नहाएत वाज़ देलों से ये बात समया देते हैं कि ठीका से गुजायर कभी भी किसी मुल्क में कानून नावज नहीं हुआ और फिका खीकी जटर में कानूम आएगा तो अब दो पातों से हमें जुराया जाता है एक तो ये बात कहीं जाती है कि फिका कितनी ही जिरूरी सही लेकन आप नाम न ले क्यूं? आप फिका हन्ती का नाम लेंगे तो वो फिका जापरी का नाम लेंगे वो फिका इसलिए आप कम ज़कम उनका खियाल करें आप फिका हन्थी का नाम ले ना छोड़ दे मैंने आपसे पूछा फिका की बुनियाद कितनी चीजे हैं चार तो फिका जावरी वानों का कुरान गार में है उनका कुरान का है तो उनकी फिका की ताली बुनियाद ही नहीं वो फिका कैथी जिसकी बुनियाद में पुरान ना हो और दूसरी बुनियाद सुनत है तो शिया के पाथ अभीष की कोई गिदावी नहीं तो गोया दूसरी बुनियाद भी मजूद है इजमा ए उम्मत तीसरी परियाद है, इसको वो मानते नहीं, वरना सिती की अद्म रजी अल्लाह पारानों को खरीबा बाराँ के मानना पड़ेगा, इसलिए वो इजमा को भी मानने के लिए तयार है, नहीं, अब बुल्कुल कोई ख़ीशना पड़े, खाब कितनी ही सकी क्यों क्यों? वरना लोग जूटी करेंगे फिर, तो क्या हम इस मशुरे से सक्कियत इसे करना छोब देंगे? आपके मुल्क में जाली करंटी होपी है या नहीं? होपी है ना? तो आप कोई मशुरा देख के ख़बरदार कभी ख़ड़ा पैसा भी पास ना रखना? क्योंकि मुल्क आप इस तार से अपने सारे पैसे टैंक देंगे? जाली कवाएं दुन्या में बनती है या नहीं? तो अब आप यही कहेंगे ना? क्योंकि मुल्क में जाली कवापरोश मजूद है, ऐसा ना हो कि आपको भी इस गुना में शिर्कत करनी पड़े और आपके इस सही कवापीने क्या? यह जो बात है, इस पुरीके से अगर हर जगा आप साथ को मानते हैं, जूद को छोड़ते हैं, तो फिका में क्यों यह माननी बाती किया जाती बात? हम कहते हैं कि सच्छी फिका उपको किसी कीमत पार है? छोड़ेंगे नहीं और जूदी फिका को किसी कीमत पर कि अगर जरूरी फिका नाफज करनी है, तो आजकल के वोका लाह हैं, जस्टिस हैं, परोपैसर हैं अर्भी जांते, ये भी वो अर्भी से वाकिस हैं, तो इन लोगों को बढ़ा दिया जाए ये एक फिका मुरस्तम करने, तो पहली बात हुए, ये पात मुझे एक गायर मुप मैंने का पहले हैं, चार मज़ाएग, उनमें ते यहां शिर्फ एक मज़भा बाकी तीनी यहां, लेकन आप शोर मुझाते हैं कि चार मज़भों में इस्तलाफ है, चार मज़भों में, तो जब दो हजार फिकें बनेगी, तो उनमें इस्तलाफ होगा या नहीं, किसी कुना किया है, कि उसको छोड़ कर, उन लोगों को बढ़ाया जाए, जो पिर्दार के इतबार के जानी भी है, जो शराबी भी है, और उनको कहा जाए, कि कौन कानूने इस्लामी मरत्व करो, जो अपने जिस्मों को लिए कानूने इस्लामी बरावन करने के लिए से यार, नह तो पर ये अभू अनीका भी किसी अभू नीका, कि ठीका के खलाव को राजदन बोलेंगे, जेकन कोई जान नहीं कहें ये ठीका है, तो ये कहेंगे आमनमततत्तमा, कोई शरावी कहें, मैं ठीका बचाता हूं ये पारेज के ठीके, लग जाएंगे, तो मैं तो आ करता हूं कि ये खुदा का अजाब और पहर है, तो ये ठीका के मुताबले में आजी ठीका की हिजावत देना, और आजी ठीका के पीछे, भाया, ये दिखा है कि मसला परावी तरू त्यान करें कि परावी आज हैं ये बीच, वही आज बीच का तो कोई जग्रा हैं ये दुनिया में, य जग्रा ये है कि नमाज तरावी कोई नमाज है भी या नहीं, शीया खुल कर कहते हैं कि नमाजे तरावी कोई नमाज नहीं और वो परते भी, नहीं, एले सुनतवा जमात खुल कर कहते हैं,